ग्रामीर पेजल योजला के अंतरगत कालूपूर गाउं में पिछले दिनों करी 65 लाग की लागत से 150 किलो लीटर की बनी पानी टंकी का आज जिलादिकारी ओम प्रकाश आरे एवं मुख्य विकास अधिकारी ने अचानक कालूपूर पहुँच निरिक्षण किया जिसके कारण विभागी आधिकारियों वा कारदाई संस्थान में हलकम मच गया पानी टंकी के निरिक्षण के दोरान जैसे ही जिलादिकारी की नजर पानी टंकी के बाउंडरी वाल पर पड़ी वे भढ़क गये इस नव निर्मित टंकी की बाउंडरी वॉल में जगा जगा दरा रहे थी इसके बाद पंप हाउस, ओवर हेड, पेंटिंग, आधी के साथ ही निर्धारी जमीन की जगा कम जमीन में पानी टंकी बनाई गई साथ ही उन्होंने जब डीपियार दिखाने की बाद विभागी अधिकारियों को कही तो वे नहीं दिखा सके जिसके बाद जिल्याधिकारी ने मानक के विपरीत पानी टंकी का निर्मार पाए जाने पर नाराज की जाहिर की साथ ही उन्होंने जल निगम तिर्थी के एई एवं अवर अभियंता के वेतन से रेकवरी करने के आदेश मातवतों को दिये मालूम हो कि सरकार लोगों को ग्रामीन रिस्तर पर स्वच पेजल उपलब्द कराने को लेकर प्रयास रत है इसी करम में जनपत के विभिन गाओं में इस योजना के तहट पानी टंकी का निर्मान कराए गया ताकि लोगों को सच्छ और शुक्द पेजल उपलब्द हो सके जानकारी के अनुसार इस पानी टंकी का निर्मान पिछले वर्ष प्रारंब हुआ था ग्रामीनों के अनुसार जिस तरह से इसके निर्मान में मानकों की धज्जिया उड़ाई गए वो शासन की मंचा पर पानी फिर रहा था इस दोरान जब जिलादिकारी ओम प्रकाश आरे ने पेजल आपूर्ती के लिए बिछाई गई पाइपलाइन का भी अवलोकन किया उन्होंने खुद अपने सामने उसकी गहराई फावले से खुदवाई तो गहराई तैमानक से एक मीटर कम पाई गई जिस पर जिलादिकारी भड़क उठे विभागी आदिकारी तो बगले छाटने लगिए सर अपने गईमेट पेज़र लोगते हैं कि तर्फ कालू पूर्गा में बनी पाइंटन की करनीशन की है क्या मिला एसा अब कर दो ने आज इसको मौके पर आके देखा है जो सिविल वर्क हुआ है उसमें बांडरी जो गनी ही है वो ट्रैक हुई है तो इसे तो असपस थोरा के सिविल वर्क जो हुआ है उसमें वो अकमेंसिप की बहुत कमी रही है किसी भी तरह से जो मानक है और जो गुरुवत्ता है उसमें कोई भी कुताही नहीं होनी चाहिए अगर ऐसा होता है तो जो विभाग के उच्छ स्थर के अधिकारी है जन पर उस्थर पे उनके खिलाफ कासा ही करेंगे उनके इस निरिक्षन के दोरान मुख्य विकास अधिकारी श्रीपकाश गुपता एई तृती सीबी यादव अवर अभियनता सुनिल कुमार ग्राम प्रधान मनोज यादव आदी मौजूद रहे इस मामले में जलादिकारी ओम प्रकाश आरे ने कहा कि जल निगम के इस पानी टंकी के निरिक्षन में खामी मिली है उसकी गहनता पुर्वक जाच जारी है इसमें जो भी दोशी पाए जाएगा उसके खलाफ सख्त कारवाई की जाएगी कहा कि मानकों के साथ कोई समझाओता नहीं किया जाएगा ऐसे ही और भी हमारी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं